हेलो द्यूरेंट्स, वेल्कम बैक टू रपके मिया, स्क्रीन वा तुमा दुमा दिसत असल बरेस साड़े फोटोज अरेंज केले ले आहे, तर दिस आर द प्रिवीएस वीडियोज ऑफ देस सीरीज, या सीरीज मधे आपन सीटी एक्जाम 2023 मधे आले लेक्वेस्चन लिसकस करता होत। जा सीरीज मधे आपन ओल्रेडी अकड़ा वीडियोज अपलोड के लिली आहे, 11 स्टैंडर्द छे जे टोटल 9 चाप्टर्स आहे तिया पेगी 5 चाप्टर्स, आनी 12 स्टैंडर्द छे टोटल 16 चाप्टर्स आहे तिया आपकी 100 चाप्टर्स आपन अल्रे यहां पाइल मधे माझा करें प्रॉम MST-CET exam 2023 मधुन तोटल 25 questions अवेलेबल आ है सो विदाउट गिविंग एनी काइंड ओफ अधर इंटरक्शन वे बिल स्टार्ट विद क्वेस्टन डिसकेशन बगा एक छोटा पॉइंट फट्ता आड़ करतो हाँ वीडियो अशा स्टुडेंट साथ ही आ है जे CET 2024 एक्जाम टार्गेट करतास्तिल बठी टार्गेट करतास्ताना अल्रेडी तुम्चा बड़ाच्तारा पार्ट कवर जाले लासेल टॉपिक्स तुम्हीं कवर के लिएले आ है अनि आका फक्ता क्वेशन डिसकेशन तुम्हाला रिक्वाइड आ है तरथ तुम्हीं यहां वीडियो कंट्यूनियो करा यहां मदे मी में जेका ही डिसकस करना रहा है ते वित रिस्पेक्ट टू अन्ली क्वेश्चन असेल तैसा डीटेल चाप्टर डिसकेशन इथे होना नहीं है ओके तो स्टार्ट विडियो भगा क्वेश्चन काई देला है तर पहला क्वेश्चन अहें अपले करें वाट इस टाइप ऑफ टाइप ऑफ टाइप ऑफ रियक्शन इन फॉर्मेशन ओफ अल्डोल अल्डोल जा जे फॉर्मेशन असता त्या चाहां मदे एक्जाटली होतक आए तर चीडडबल बोल्ड रॉष ओ थिसडबल बोल्ड on called C signborn ph आणि हाजो carbon आए त्याला दुस्रेया अल्धी हाइड सा alpha carbon connect होतो तो ओर आल जर बगाल double bond आए त्या double bond सा single bond बनतो है तर ही जी reaction असे त्या reaction ला आपन बनतो addition reaction ओके तो इते correct option बनना रहा है अप लेगरे option B double bond आए त्यासा single bond जाला तो that's why it is called as addition reaction question number 2 काया है question 2 मदे बगा अपने देलेला ही dry ice dry ice मंजे काया असता तो it is CO2 and त्या CO2 वर्ती we are adding CH3MgbR CH3MgbR मंजे काया है तर आपन ग्रिगनार्ड रिएजंट आड़ करता है कोंटा वाला ग्रिगनार्ड रिएजंट आए जाचा मदे एक carbon present आए and it is followed by hydrolysis त्यान उन्तर काया के लेला है तर hydrolysis के लेला है so CO2 त्याचा मदे ग्रिगनार्ड रिएजंट आड़ के ला आणि hydrolysis केला की त्याचा वा सुन अपलेकड़े बनतो कार्बोगजिलिक असिर आता हां कार्बोगजिलिक असिर नपकी बनतो कोंता तते डिपेंड करता ग्रिगनार्ड रिएजंट मद्धिल कार्बन वरती समझा ग्रिगनार्ड रिएजंट मदे एक कार्बन आहे त्याचा मदे प्लस वन करा जो ड्राय आइस मदु नालेला आशान सो अशे 2 कार्बन सा कार्बोगजिलिक असिर बनेल अनि 2 कार्बोगजिलिक असिर मजेज तो जला इथानोयक असिर Okay, that's your correct cancer Dry ice, तैचा होती ग्रिगनाड येजन Followed by hydrolysis केल कि वी विल हाव formation of carboxylic acid And that carboxylic acid Will have one more carbon Than ग्रिगनाड येजन जे ग्रिगनाड येजन मदे carbon आहे तैचा पेक्षा एक carbon जास्तस ना राहे So, इथे दोन carbon चा Carboxylic acid बनला जो आहे अपले गरे We have given ethyl phenyl ketone Phenyl मंजे असना राहे Benzin ring Keton आहे मंजे तो जाला C double bond हो आणी टाला connector आहे पुरे दोन carbon So, लिटो में CH2, CH3 So, ethyl phenyl ketone आहे तैचा वर्ती आपन आड करतो है NH2, NH2 Hydrazyn आड के रेला है Hydrazyn जेवा आड करतो तो तेवा हाजो C double bond O आहे C double bond O ला connect होन जा तो C double bond N आणी N को उन्टा तर हा NH2 मतला हाजो NH2 आहे अपले गरे त्या आपई की connect होतो आणी रहीले ला NH2 जो आहे तो त्याला connector आशे जैचा होती पुरे आपन आड करता होत हाजो compound बननना राहे त्याचा होती आड करता होत KOH and ethylene glycol तो बगा हीजी reaction आहे तर दिस इस रेदक्शन रेक्शन एक स्पेशल नेम रेक्शन आहे त्याला मनित आपन वुल्फ किष्णर रेक्शन रेक्शन त्याचा एंड रिजल्ट काहे अस्तो तर हाजो C double bond O आहे दिस C double bond O विल कनवर्ट तो CH2 गूर्ट यह उडिस प्रोसेस आहे तो जो फाइनल प्रोड़क्ट असेल तैचा मधें वी विल हाव बेंजीन रिंग C double bond O चाही थे यह उन देन CH2 त्याला अगें CH2 आणि CH3 जै अल्रेडी प्रेजेंट होते तो ओर वर्ण है प्रोसेस मधें काहे थाला बेंजीन आहे और बेंजीन लाग तीन सीरीज मदले कार्बन कनेक्ट जाले सो तीन सीरीज मदले कार्बन बंजे तो बनना रहे N-Propyl Benzin ओके इस वाज़िवर क्रोड़क्ट नमबर ती क्वेश्चन फोर मदे बगा काई के लिला है क्वेश्चन फोर मदे अपलेगरे आहे methylpropanoate propanoate मांजे मी चला असलीन C2H5 C double bond हो तीन कार्बन जाले और Oate मांजे इस्टर आहे तो C double bond हो त्याला परतेना रहे सिंगल बॉन हो और त्याला कनेक्टे रसना रहे CH3 हाँ जाला तुमचा मिठाइल ग्रूप जैस मिठाइल तीन कार्बन वहनुं तो जाला प्रोपेल प्रोपेल आणी ओरोल तो आहे Oate काण तो आहे इस्टर ग्रूप ठीके Oate मांजे सम्झन रहे तो काई आहे इस्टर त्याचा करतो है आपन Hydrolysis followed by NaOH Hydrolysis करतो है Hydrolysis सा result काया है तो इथे जो compound आहे TA2H5 आज इस घेतो भगा मिठ त्याला आहे C double bond O आणी after Hydrolysis C double bond O आहे भगा हाँ इथे ब्रेक हून जातो सब्रेक हून जातो आणी मां इथे आपन इथे कनेक करना रहा है This is your end result of Hydrolysis तो इथे यह उन जाहिल आपने ले OH तो हाँ compound जो बनला C2H5 C double bond O single bond OH तर हाँ बनना रहा है आपने लेकरे Propanoic Acid This is called as Propanoic Acid प्लस इथे जो दूसरा पार्ट आशे तो आसना रहा है CH3OH That is Methanol So, इथे जो आप्शन्स आहे त्या आप्शन्स मधे Yes, we can find this correct option इथे दिलेल आहे बगा C2H5COOH आज अला आपला correct option Propanoic Acid Question No.5 इथे आपलेकरे आहे C6H5 Benzine Group CoCl Acid Halide Compound Acid Halide Compound Conversion C double bond OCl Conversion C double bond O H C L Reaction Carboczylic Acid Manja, आपन वाटर ची आडिशन करते आणि वाटर साथी इथे आपलेकरे आहे H2O Option C Alright Next question बगो आपन Next question मधे काया हे Third, this will be your sixth question I guess Yes Identify the product from following reaction बगा अगेन आद आला अन हाइड्राइर This is unhydrate And unhydrate वरती वाटर आइड के ले So it will result in formation of Carboczylic Acid Okay कोंटा ही Acid Derivative कोंटा ही Acid Derivative का अस्तत है Acid Derivative कोन अस्तत तब अगा TOOH पासुन वन लेले compound COH चाल खे मझे वास COCl आहे TONH2 आहे कि वास TOOR असल और COOCO असल मझे अन हाइड्राइड वाला पाट जाला हा तर हे इस सगेज धाले Acid चे Derivatives आनी हेंचा पासुन जर माला Carboczylic Acid बनवाएचा तर वी generally add water ठीक है तो इथे बगा दिलेला जो Compound आहे तैचा मधे Expand कुरून में मोठा लितो हा असा है CH3 C double bond O Single bond O C double bond O CH3 तो दोन ही साइलला दोन्डोन कार्बन दिशता है बंजे आपलेकड़े Carboczylic Acid बनेल और 2 Carbons दोन कार्बन इथे Carboczylic Acid बनते तैचा मधे अपलेला इथे Option करेक दिश्टोए बगाई थे CH3 COOH हाँ उता तुम्सा Question No.6 Next Question बगई आपन Propanone दिलेला है Ketone आए अपलेकड़े आणी Ketone वर्ती आपन एड करता है Base हाँ Ketone जो आए तो पन कोंटा टाइपस आए ता असा Ketone जाचा मधे Alpha Hydrogen प्रेजेंट आए तर इथे ही जी डियेक्शन आए CH3 C double bond OCH3 हाँ आपला Compound आए यहां Compound मधिल जो Alpha वाला हाँ कार्बन आए त्याचा एक Hydrogen कमी करता है सो मी इथेल यह तो CH2 देख इतला CH2 नहों हाँ आपला कार्बन आए तो मी connect करना रहा है दूस्त्रय Aldehyde ला जो दूसरा Aldehyde असेल त्याचा कार्बोनिल कार्ड बनला जहां सो C double bond O है त्याचा बनना रहा है C single bond OH आणी त्याला Connected है दोन मिथाईल भूँ ही आए तुमची प्रोसेस पर स्टेप वाली स्टेप माने बगा हाँ इते हीटिंग के लए हीटिंग के लिए और हीटिंग के लिए H2O निभून जातो त्याँ बगा हाँ इतला OH आणी हाँ इतला H हे निभून जाना रहा है जाथा end result बनना रहा है CH3C double bond O अलफा कार्बन ज़ा है पहला वाला hydrogen कमी जाना होता additions आठी आणी हाथा दूसरा वाला hydrogen आए तो कमी होता है for this elimination process next आणा रहा है C आणी हाँ दोगन मदे बनेल double bond and then ट्याला connected रहा है CH3CH3 condensation और ज़र बगाल मैं आथा इते numbering करें 1 carbon, 2nd carbon, 3rd carbon 4th carbon and 5th carbon तो 5 carbon 2nd carbon C double bond O 3rd carbon ला double bond carbon carbon double bond 4th carbon ला methyl so असाजा तुम्हे option बगालते इते दिस्तों बगा 4 methyl, 3 in 3rd carbon ला double bond 2 own, 2nd carbon so आजला option D correct option next बगा what type of phenomenon does canisaro reaction exhibit canisaro reactions या है तर canisaro reaction मधे exactly काय process होते okay बगा इते एक simple आसा word टेक्स्ट्बूक मधे सुधा directly mention आहे canisaro it's called as disproportionation reaction अता काय अस्तर है canisaro मनजे काय अस्तन अखी तर इते we will have such type of aldehydes असे aldehydes असे aldehydes जाचा मधे we will have absence of alpha hydrogen जासे की example के इतला आपन formaldehyde H C double bond OH हाज हला असा aldehyde जाचा मधे alpha hydrogen alpha hydrogen C double bond O जाए C double bond O त्याला कनेक्टर carbon त्याला कनेक्टर hydrogen that is your alpha hydrogen C double bond O त्याला कनेक्टर carbon अनि त्याला कनेक्टर hydrogen जो की इते present नहीं है मां अशा केस मधे काय होता तर अशा केस मधे दोन molecule सेचे घेतले आपन तर हे दोन molecule एकमेकांशी react करता आणि तैंचा पासुन एका पासुन बनतो carboxylic acid लीताना आपन पहिला त्याचा salt लीतो बट मी आथा डायरेक्ली धुणटे होतो है carboxylic acid आणि दूसराचा बनतो alcohol तो हे जाला reduction आणि हे जाला oxidation okay आणि मां अश्य reaction जी थे एकत स्पेसीज oxidize होती है आणि तीच स्पेसीज reduce होती है तर अश्या टाइप चा reaction लापन मन्टो disproportionation reaction okay इस वास्यूर question no.8 next भगया आपन question no.9 मने काया है तर आप्टेला विचार लेला है Rosenman reduction मन्जे नख्य काया है ओके Rosenman मने करतो काया है तर आप्टेला बनवाई चास तो अल्डी हैरी कोना पास्मान बनवाई चाय अल्डी हैरी R.C.O.H. हाजो compound है अल्डी हैरी हाँ बनवाई चाहे नो आम R.C.O.C.L. okay हाँ C.O.C.L. चाहे होती है तो है इस इस यह प्रोसेस आनि ही प्रोसेस करता ना अपन री एजंट यूज करतो H.T.O.P.D.B.A.S.O.4 अल्राइट अल्राइट इस इस इथे दिलेल आ है आप लाँ option A मदे H.T.O.P.D.B.A.S.O.4 बाकी चाहे है ते पर्ड रिडक्शन चेस एक्जाम्पल महनूँ शोकतो आपड हे चाहे ZNHG, HCL ता इस इस यूर क्लेमेंशन रिडक्शन इस इस मगाशेया पत्पड मघीत लोता वुल्ट किशनर इस इस स्टीफन अग्वाए पत्पन पर नहीं है थेग्शली स्टीफन महने पर्ड कॉंप्टी डेक्शन करता है ठीक है पार्शेया ली कंसिडर करूई शोकतो नेक्स्ट next question question number 10 मने बगा विच आप दो फॉल्विंग इस डाय कार्बोग्जिलिक ऐसे बगा एक वेरी इंपोर्टन पॉइंट यहां क्वेश्चन मनुन सांगें कि क्वेश्चन इंपला है बट थासा इंपोर्टन स्खूप आ है यह क्वेश्चन सा इंपोर्टन स्खूप आ है तुम नॉर्मल टेक्स मदे तुम्हाला कुझे दिसना नहीं बट आयू पैक सेक्षन जीते आहे तुम्हीं बगाल पहला सेकेंड और थर्ड पेज लासे अशे अशा पेज आहे ठीक है त्या पेज मदे अहां इथे एक बॉक्स है कसला बॉक्स आहे तो बॉक्स आहे और डू यू आणि टैचा मधे देहां मेंशन सर्टन इग्जाम्पल्स ओफ डाय कार्बोग्जिलीक असिद और मोनो कार्बोग्जिलीक असिद टेंचे कॉमन नेम्स टें मेंचन आहे तो क्वेश्चन जो आहे क्वेश्चन ट्यावर बेस्ट आहे कि विच आफ देफ फॉलोईंग इज डाय कार्बोग्जिलीक असिद कुन्टा वाला डाय कार्बोग्जिलीक असिद आहे तर इथे एग्जाम्पल्स आहे त्या पाई की हेजे सगया हे वैलरीक मन्जे पात कार्बन वाला अस्तो कैप् की फॉलोव करा वाया इस्तेर केहां इंपोर्टन आहे क्वेश्चन कॉज इथुन अपले हे समझ सगी जो क्वेश्चन आहे तो क्वेश्चन यहां डू यू नो सेक्शन बधू सुधा बंतो ओके तो अपले प्रतिक टेक्स्बुक चा पर्स लाइन टू लास्ट लाइन र यू सकायाइ टेक्स्बुक का सारा रिर कर अलडारी के लाबोर एंग्जाम सा पर कहला ओता बधनाहि अपलात लेक्स्य इंपोर्टन आहे रिख्च्सिन म् Dash ले वग्वचरा बंते इंपर्स आ है तो एक्स्बुक लोग यू श्रहे नां डिक्स्वाम ऴाधे गोर्टनस ए अलगी हाइड मनवाइते आपला ला ओके मागाशित आपन बगितला तो बेंजाइल क्लोराइड आए बेंजाइल क्लोराइड पासुन we are going to form अलगी हाइड है इंपल असा question होता next book you wolf kishner कि आडिये रिद्शन wolf kishner मगाशित जालेला है कि पास नहीं फूल्फ किस्चन काडि आपन फॉल्फ किस्चन आपन कासी विचातला होती है रोजन माइं आपन लन माइंड भी चातला होती है 13 मथे काई भी चाहले so we have been asked which of the following is simple ketone simple ketone कुणटा है simple ketone का यस्ता तर R C double bond O R okay this is called as simple ketone so it is ahr baghaal to me aapta the distant option acetofenone मझे eaker side la CH3 आणि फिनोन मंजे एका साइल ला बेंजीन so this is not simple ketone butanone मधे एका साइल ला CH3 असेल आणि एका साइल ला C2H5 असेल सो हाँ सुदा नहीं बन नाड़े benzofenone benzofenone मंजे दुन्ही साइल ला बेंजीन रिंग benzofenone दुन्ही साइल ला बेंजीन रिंग तो this will be your simple ketone है आहे तुमसा एक्जाम्पल ओफ simple ketone okay next बग्विया question before we go for next question इचे थोरा साउंड दिस्टर्बंस आहे माला so give me just 10 seconds आणि मी यहाँ question लगे इस दिसकस कूँँए question no.14 all right so question 14 मने बगा काई दिले ला है which of the following compound is octane when tolune tolune आहे त्याला आपन रियक कर दो है with CrO2, Cl2 and CS2, Chromyle Chloride C is a react killer this is your etard oxidation oxidation चा एक्जाम्पल आहे आणि कोण टाइप सा oxidation आहे तो this is your partial oxidation partial oxidation partial oxidation मेरे हो तक आहे तर जो tolune आहे benzene ring आणि टा बेंजन रिंग ला connector CH3 जवा है आप partially oxidized होतो आणि त्याचा पासन बनतो तो बेंजन रिंग आणि टिथे यह उनगा तो CHO अल्ध है तो यह यह बेंजन दी है तो करेक्ट आप्शन नेक्स्ट बगा question 15 मदे question 15 मदे अता आए के लिए आहे तर identify the reagent यूज फॉर फॉलिंग रियक्शन बेंजोई कैसी राहे ता बेंजोई कैसी रिपासन आपने बना वोला है बेंजोईल क्लोराइड बगा आसा गमपौन COH अनि है जबासन आता मी बेंजन ला लितो pH अनि इथे बनतो है COCl तो बेसिकली के लगाएड़े OH होता OH चाद आगे होती CL आदा ओके आता हे करने साथी आपने इथे डियेजन यूज करूँ शोकतो SOCl2 PCL3 और PCL5 है सगे डियेजन पॉसिबल आए आणि है सगे आप्शन मदे बना है मग क्वोंटा करेक्ट तो आइडेंटिफाई करने साथी हाजो सेकेंड पार्ट आए क्वेस्चन सा हाजो सेकेंड पार्ट आए तो इंपोर्टन आए काई-काई बन लए तो इथे बन लए POCl3 और HCl तो है जे फॉर्मेशन आए है पॉसिबल आए इन प्रेसेंस आप PCL 5 तो PCL 5 तो PCL 5 विल बिदा करेक्ट ओप्शन सो बाइड प्रोड़क्ट पन कधी-कधी इंपोर्टन बनुन जाता बढ़्यास दा शिकाउता ना पन सांग दस्तो इवन मी पन सांग दस्तो कि बाइड प्रोड़क्ट काई यहोड़ा इंपोर्टन नहीं है फोकस ओनली ओन में प्रोड़क्ट बट यह सक्ट की बनुशक्ता जाचा मधे बाइड प्रोड़क्ट वर बेस्ट अपलेला आंसर सांग दसे ओके अनि धिस वाज वन उप ताइप प्रेशन खुब चान वेस्टन आया ओके बगाता नेक्स प्रेस्टन बगी आपके इक सिंध मने काय दिले तर इडेंटिफाइड रियक्ट्शन इन वीच कार्बनील ग्रुप कार्बनील ग्रुप आहे औफ अल्डियर एंड कि टोन इस रिद्यूस्टू मिथिलीन ग्रुप मन्जे का एक सी डेबल बॉन ओ आहे त्या सी डेबल बॉन ओ सो कन्वर्जन के लिए आपन सी एच्टू मने इस यूर प्रोसेस आणि है करतो है इन प्रेसेंस ऑफ हाइड्राजीन नेच्टू नेच्टू नेच्ट्टू बगा एक लेल आहे टॉल्यून आहे त्याच वहती क्रोमाइल क्लोराइड आणि एस्टू प्लस हाँ अगाशित में डिसकस के लाएगेस हाँ था क्वेस्टन नंबर 14 बगा 14 मदे जे सांगीत लग क्रोमाइल क्लोराइड मंजे हाँ था सी रोटू सी एल्टू इन प्रेसेंस ऑफ सी इस्टू इस अली परीली स्टेप आणि सेकंड स्टेप जी आहे तैची तैचा मदे आई करते है आपनी ह्टू तो सेम प्रोसेस सांगीत लिली आहे बगाई थे तोल्यून क्रोमाइल क्लोराइड सी एस्टू आणि ह्टू प्लस तो बनना राहे अपलेक्डे बेंजाल दी ह तो इस ने कि नेक्स्ट बहुएं नेक्स्ट विच्छाद लाए अपलेव चमांग्ड फॉल्वें इस नॉत डाय कार्बोगजिली के सिर्क नइए तो बगाई ते मैलोनिक मैलोनिक आहे ग्लूटारीक आहे सिसिनीक आहे हे तीनी कंपाउंड जाहे ते अस्टना रहे अपले अपले करें डाइ कार्बोगजिलिक असिल जाचा माझे दोन COH ग्रुप प्रेजेंट असिल उनली कैपरोई कैसिल का से तो तर सहा कार्बन सहा कार्बन चा कार्बोगजिलिक असिल जाचा असिल वागा जे मागाशी सांगितले होता तो डू यू नो चा जो सेक्शन आहे त्या सेक्शन में यहां तुमादा दिसुनेगी ओके बगा नेक्स्ट क्वेश्चन बगवे आपन इथे काहे केले आहे अपलेला दोन 2N of 1 हैचे 2N of 1 हैचे त्याचा होती एड करेचे डाइमिथाइल काडम CH3 twice CD ओके आणी त्याचा पासून अपलेगड़े बनतो है प्रोपैनोन CH3 COCH3 आता ही जी रियक्शन आहे है ही रियक्शन ला अपना एक अधर टम्स होने बनू भनूश आपतो कि इस यह रियक्शन ओफ और गयानो मेट्यानिक कंपाउं ओके और गयानो मेट्यालिक कंपाउ इस यह रियक्शन आहे होताई काई एक्जैक्ली तर अपलेगड़ी इनिशल यहां आशा कंपाउं असना रहे CH3 COCL आणी त्यातला जो CL आहे है त्याच होना रहे हां मिध्थाईल में यहां कुछुन यहना रहे तर हाई यहनार आहे फ्रॉम धिस CH3 twice CD ओके तो इनिशल कंप एल दा तर मोग तो CL सो इथे बगाल ता ओप्शन मदे करेक्ट यहन लाना रहे एथा नोईल क्लोराइड इस विल्बीड़ करेक्ट ओप्शन नेक्स्ट बादा क्याएससन नमबर 20 महते क्लेमेंसन रिरक्शन रिरक्शन मंझे का है तर इथे घारेज़त होता तो जह। यह नीटव प्रेजनस ओफ ही लगवाल लक्षेथे बाल से लगष्द्वाण। HCl मतला CL, सो Clemenson, तो Clemenson reduction असना रहा है, ZNHG, HCl, अगे, और अगे, और अगे, ओर अल प्रोसेस का है असते, तो है, प्रोसेस मदे, C double bond O जा है, जा सब वुल्फ किष्ण अतला होता, C double bond O, तैसा कन्वर्जन, CH2 मदे, that is your process, next, question 21, which of the following, identify, the ketone from falling, ketone fine कड़े, ketone कोन कोने बगए, O8 मजे इस्टर जाला, this is Easter, this is amide, okay, थाला माइड, थाला माइडा है तो, तो amide जाला, salicylate, okay, salicylate, मजे पन इस्टर, तज एक्जाम्पल बने, आई रहेला, acid-o-finon, on, on मजे तो जाला, ketone, okay, are you pack, terms और बेस्ट, थोड़ा सा क्वेस्टन आपना महनूँ जोग तो, जा सेकेंडरी सफिक्स असता, प्रत्यक फॉंक्शनल गूप साथी, we have different suffix, तो मजे इस्टर जाला है, ketone साथी सफिक्स असना राहे, O-N-E, next, 22, which of the following colors, it's obtained by shift test, shift test gives magenta color, और, ओके, एह स्टेट फॉर्वर स्टेट मेंट आहे, shift based का असना राहे, तर तो आसा चाहे, NH2R अदर ग्रूप अनि हाँ अर्वराबल की ग्रूप असतो, तो यह reaction के लिए, कि C double bond O ग्रूप चा, identification अपलेला करता यह ता, और इथे बनता अपलेगरे, is a pair of monocarboxylic acid, आता ही, नावर मेभी तुम्हाल दिसत नसील, छोटी-छोटी दिसत नसील, बट कॉंटी वाली आहे, यह पेर आहे, बट काता ही ते, मैलोनिक लिए, मैलोनिक, dicarboxylic acid, प्रोपेयोनिक, monocarboxylic acid, वैलरिक, वैलरिक is mono, but cacinic, this is dicarboxylic, acetic acid, 1 but adipic acid, di, butyric, mono, and capric, that is also mono, so आप लेकरे, option करेक बनना राहे, option D, butyric plus capric acid, next बगा, 24 question, which of the following reagent, is used for itard reaction, itard reaction मथे आपने, यूज करतो क्रोमाईल क्लोराइड मागा ची दोन क्वेस्टन आपने इचे डिसकस के लिए और सेम टाइप चे तो इताइट्ट ना है टाचा मादे यूज करना रहा है क्रोमाईल क्लोराइड यूज दोन इस लिए लास्ट प्वेस्टन गेस्टो ऐस बॉइलिंग फॉइलएड ऊणा लाहे शुल्य अस्तों मॉइ पॉईलिंग जो सुलिए लामाइड ला हेलि aldehyde ketone carboxylic acid okay all right then so आपना हाँ वीडियो इथास एन करतो है एक के से आपन कम्पीट के ले ला है तशेज जे बाकी चे चाप्टर साहे 11 स्टैंडर चे अजो नहीं रिमेनिंग चार चाप्टर आनी 12 स्टैंडर चे 10 चाप्टर चे टेंग चाप्टर चे वन बाइवन वीडियो अपन अपलूर करता रहना है so if you are liking this content then do share with your friends who are preparing for MHT CET examination 2024 or 2025 all right so see you in next video and all the best for your preparation